पर्यावरन की रक्षा हम सब का व्यक्तिकत और सामुहिक ताइत्व है प्रकृति है तो हम है प्रकृतिक संसाधुनों के दोहन से पहले हमें ये बात ध्यान में रखनी चाहिए प्रकृतिकला को बढ़ावा देने के लिए नई दली इंडियन हैबिटेट सेंटर में दे फ्रैगिलिटी ओफ हैबिटेट का अयूचन किया क्या एकल कला प्रदर्शनी में आर्ती जवेरी के क्रतियों का वर्णन किया जाएगा जहां उनका उदेश्य पर्यावरन और समाजि कि बिये ने लिल 2017 की विजेता कलाकार आर्ती जवेरी कोरियाई कला संगठन याटों के सैयोग से ग्लोबल नॉमेडिक आर्ट प्रोजेक्ट से जुड़ी हुई है जो प्रकृति कला को बढ़ावा देती है इनका काम सार्वजनिक स्थानों पर इंस्टलेशन, सार्वजनिक कला पाठों, पबलिक आर्ट लेसंस और अचर्चाओं के माध्यम से जन्दा के बीच आकरुकता को बढ़ाने पर केंद्रित है जिसे की पर्यावरनिय, गिरावट, इस्थिरता और ग्लोबल वार्मिंग के मुद्दों पर प्रकाश डाला जा सके परदर्शनी के बारे में बोलते हुए आर्टी जवेरी ने कहा, आज प्रित्वी मानव जाती के इतियास में पहले से कहीं अतिक दबाव में है, मरुष ने इसके संसादनों पर अपना कब्जा कर लिया है और प्रकती इसके संतुलन और मोल को बनाए रखने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है, मेरा मान से अनुभव करने में काफी योगदान रहा, आपको बता दें, प्रदर्शनी 3 जनवरी से 30 जनवरी 2023 तक नई दिल्ली इंडिया हैबिटेट सेंटर में आहम जनता के लिए खुली रहेंगी हैबिटाट, इसका मतलब यह है कि हमारा अर्थ बहुत ही नाजूक प्रजाइल हो गया है, हमारी प्रित्वी हमें सम्वेंदर्शिल हो गई है, तो उसकी वेदना को दर्शाने की यहां पे मैंने कोशिस करी है, और यह एक्जिबिशन अभी 1st January से शुरूआ था, 3rd January से और 30 January तक है, तो यहां पे 5 इंस्टॉलेशन लगे हैं, और यह पांचों अलग, सेम 5 एलिमेंट दिखा रहे हैं, उसी हिसाब से, लोगों को काफी अच्छा लग रहा है, क्योंकि इस तरह का चीज से, ओपन एर में, अच्छे मौसम में देखने के लिए, और प्लस अपने सम्व अच्छा लग रहे हैं, जरूरी प्लास्टिक हमें नहीं यूज करना चाहिए, हमें नाच्रल माटीरियल को ज्यादा एहमियत देना चाहिए, यह आइडिया कहां साहिए, गलोब जिसा बनाना, और फिर यह मकरी की जाली बेगरा, यह आर्टिस्ट के आइडिया से, हम बेरी सेंसिटिव अबाउट अर्थ हैं, जो हम जिस तरह से कर रहे हैं, प्लास्टिक का यूज, प्लास एर प्लूटेट कर रहे हैं, नदी को पूरी तरह से खराब करते हैं, तो यह पांचों चीजों को मैंने यहां पे दर्शाया है, और लास्ट कोशन की आपती टीम जो है, जो पहले आपने यह जब जगा मिला हमें बनाने के लिए इन्वाइट किया गया, विटार्ट सेंटर विजुल आट से, कि आप यहां पे कुछ कर सकते हैं इस तरह का, जो एन्वारमेंट को अवेर करते हो, तो तब फिर पुरा द्रॉइंग, फिर उसके बाद एक्जुक्शन क करना और यह करते करते हैं, और यह करते हैं, फिर फिर दो माहिन हैं. स्वार आंथे च्ट उराओ क सकते हैं, उसके बड्hmm बद Pacific के करते हैं, ईस के ऊचे पू dönहीं है। छी जल्ड गे न exam the yoga or any of the aspects and was very important for Aarti the artist to talk about the idea that we are all integratedly interconnected in our belief system to preserve conserve and to make sure that the coming generations are able to inherit whatever our forefathers gave to us not bad but at least just the way we got it back so it is the responsibility of each one and we have started with this thought process not just by posing the question but by saying refuse single-use biodegradable plastic reuse it recycle it and be conscious of what your responsibility is as and when you want that is why isi ki waise ham vasudev kutum samasakta hain ham brahmaasmi bhi samasakta hain aur yeh jitni bhi philosophical baat hai hama baton mein baatay karate hain usko ab jivant kar kar jine ka mauka hai aur kalakar lekhak ki yehhi kooshish hooti hai ki aapne shabdao ke through aapne visual ke through is baat ko un sablo i – kari h iw huka hai staykta hain ki ki kera organiz kuragako हो गए अब जल्दी हम प्लास्टिक खा रहे हैं और थोड़े दिनों में हमारे पास जिस तरह हमारे हालात है हम भूल गए है कि खाना कौन बनाता है कैसे पकता है और कैसे खाते यह सब चीजे प्रत्वी में हरेने वाले हर प्रत्वी वासी के लिए धरम जाती हर समाज के और देश के परे यह बात आज सब के उपर अप्लिकबल है ना सिर्फ डेवलपिंग नेशन्स या डेवलप नेशन्स या होने वाले तो थैंक यू आप आए हमें बड़े अच्छा लगा हो सकता है कि आपके थू यह बहुत लोगों तक पहुचे एक्जिबिशन तीस तारीक त हुचे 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 हुचे